मेरा नाम सैयद जाफ़र हुसैन, मैं Ahle Bait High School में हिंदी अध्यापक हूँ। आज अपन दसवीं कक्षा का उपवाजक पाठ Gajanandlaal Pahad Chadey, इसके बारे में जानकारी लेंगे। ये एक कहानी, मजाकी कहानी है। ये से विष्णु प्रभाकर लिखे हुए हैं। ये कहानी क्या है अपन देखेंगे। ये कहानी तब की है जब गजानंद लाल सोलह वर्ष के थे। जो ये कहानी Gajanandlaal Pahad Chadey ये कहानी है। ये गजानंद लाल जो लड़का है वो सोलह साल का था। यथा नाम तथा गुण, जो नाम था उसके गुण भी उसी तरीके थे, यानी गोल मटोल हाथी के बच्चे थे। एकदम ये लड़का गजानंद लाल एकदम गोल और मोटा हाथी के बच्चे के वैसा था। छोटी छोटी आंखें, बड़े बड़े कान, मोटे मोटे हाथ पैर, चलते वैसे ही झूम झूम कर। इनके आँखें भी छोटे छोटे थे, बड़े बड़े कान थे, मोटे मोटे हाथ पैर थे और चलते भी थे हाथी के जैसे। बातें भी वैसी ही बुद्धिमानी की करते हैं और स्वभाव से इतने हंसमुख के रोतों को भी हंसा देते हैं। इन्होंने वैसे ही बुद्धिमानी थे और अच्छे स्वभाव के थे। इतना हंसाते थे कि जो भी रोने वाला इंसान है उसको भी हंसा देते थे। उन्हें एक दिन पता लगा कि स्कूल के लड़कों की एक टोली गोमुख की सैर करने जा रही है। ये गजानंद लाल को एक दिन स्कूल से लड़के पूरे मिलके गोमुख प्लेस पे एक टूर के लिए जा रहे हैं बोल के मालूम हुआ। गोमुख से गंगा जी की निकलती हैं। गोमुख से क्या है, गंगा निकलती है। वो गंगोत्री से भी इक्कीस किलोमीटर आगे है। ये क्या है, गंगोत्री नदी से भी इक्कीस किलोमीटर आगे है। बस गजानंद तुरंत प्रिंसिपल के पास हाजिर हो गए। बोले सर मैं भी जाऊंगा। बस इतनी इंफॉर्मेशन मिलते गजानंद लाल प्रिंसिपल के पास चले गए और उनसे बोल रहे हैं सर मैं भी टूर के लिए, पिकनिक के लिए जाऊंगा। प्रिंसिपल साहब ने कहा तुम पहाड़ पर चढ़ोगे, तुमसे तो अपना शरीर ही नहीं संभलता। प्रिंसिपल बोल रहे हैं आप क्या पहाड़ पे चढ़ते हुए जाते क्या? इतने मोटे ताज़े हैं, पैर हाथ इतने मोटे हैं, चलने भी नहीं आता, क्या पहाड़ के ऊपर चढ़ते हैं? गजानंद ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, सर शरीर अपनी फिक्र आप करेगा, जो अपना जिस्म है उसका फिक्र उन्होंने करेगा। हम तो देखने यही है कि मेरे जाने से लाभ कितना होगा।
हम लोग ये देखना है कि मैं जाने से वहाँ पे कितना फ़ायदा होगा। प्रिंसिपल अचरक से हंसे, पूछा, क्या क्या लाभ होगा? बताओ तो ज़रा। प्रिंसिपल हँसते हुए पूछ रहे हैं उसे, क्या फ़ायदा होता ज़रा तो बताओ। तुम तो पाँच आदमियों का राशन डकार जाओगे, अगर से तुम्हारे को भेजे तो फ़ायदा क्या है ज़रा बताओ। तुम तो पाँच आदमियों का खाना एक साथ खा लेंगे ना। वही तो ठीक है सर। गजानंद ने बिना हिचक जवाब दिया, वो सब ठीक है, पाँच जनों का मैं खा लेता हूँ, लेकिन मुझे सर्दी भी तो कम लगती है। ठंडी हवा को मेरी हड्डियों तक जाने का रास्ता कहाँ मिलेगा? लेकिन मुझे सर्दी तो कम लगती ना। जो ठंडी हवा है मेरे जिस्म के अंदर जाके हड्डियों को लगने के लिए बहुत सारा टाइम लगता है, उससे रास्ता नहीं है। इसलिए मैं सदा चुस्त रहूँगा, इसलिए मैं हमेशा एक्टिव रहूँगा। ये तो हुआ एक लाभ, ये इस, इससे एक फ़ायदा है। अब दूसरा सुनिए, जब मेरे साथी थक जाएँगे, हिम्मत हार बैठेंगे, तब मैं उन्हें हंसा हंसा के फिर से तरोताज़ा कर दूँगा। दूसरा फ़ायदा यह है कि मेरे जो साथियाँ जा रहे हैं उन लोग हिम्मत हार के थक के एक जगह बैठ जाएँगे, तो उन लोगों को मैं हंसा हंसा के फिर उन लोगों को एक जोश में लेके आके फिर उन लोगों को जाने के लिए एक्टिव करूँगा। मुझे देख के उनकी हिम्मत लौट आएगी, मुझे देख के उन लोग भी हिम्मत करेंगे और उन लोगों के में हिम्मत भी जो कमज़ोर हो गए थे, थक गए थे, फिर उन लोगों में चुस्ती आ जाएंगी। तीसरा लाभ सबसे महत्वपूर्ण है। मान लीजिए हमें कहीं रास्ता बांधने की ज़रूरत हुई और वहाँ चट्टान ना हुई, तो मेरे शरीर से ये एक काम बेखटके लिया जा सकता है। अगर से कहाँ पे भी रास्ता अपने को जाने के लिए कठिन हो गया, कहाँ पे भी रास्ते में कुछ बनने की ज़रूरत आई, रस्सी बाँध के उसको पहाड़ चढ़ने की नौबत आई, तो वहाँ पे वो चट्टान के वैसा मेरा शरीर जो है ना, वहाँ पे उसे बाँध दिया जाएगा और बेखटके गए सब लोग आ जाएँगे। मैं अपने पैर बर्फ़ में गड़ा लूँगा, मेरा पैर है मेरे अंदर हड्डियों तक यह ठंड नहीं पहुँचती, मैं बर्फ़ में ठहरा रहूँगा। ये तीसरा लाभ है। ये सुनना था कि सभी लोग ठहाके मार हंस पड़े। जी ये बात सुन के सब जने हंसने लगे। गजानंद भी खूब हंसे। इतने के तेंदु हिलने लगे। ज़रा शांति हुई तो बड़ी नम्रता से निवेदन किया, सर ये लाभ मेरा भी होगा, मेरा वज़न कुछ कम हो जाएगा। सब लोग हंसने लगे, मजाक हुए चल रहा था। फिर सब जने शांत होने के बाद फिर Gajanandlaal बोल रहा, सर मेरा भी इसमें एक फ़ायदा होगा, जो मेरा वज़न है वो कम हो जाएगा।
हाँ हाँ ये तो हमने सोचा ही नहीं था। प्रिंसिपल बोले, तुम ज़रूर जाओ। हाँ ये बात सच है, इसके बारे में तो हम लोग नहीं सोचे थे, इसलिए तुम ज़रूर वहाँ तक चले जाइए, आप भी टूर पे जाइए। और इस प्रकार गजानंद के पहाड़ पर चढ़ने की कहानी शुरू हुई। इस तरीके से गजानंद लाल प्रिंसिपल से परमिशन ले लेने के बाद यहाँ पे पहाड़ पे चढ़ने की कहानी शुरू हुई। तैयारी पर तैयारियाँ होने लगी, पिकनिक को जाने के लिए तैयारियाँ होने लगे। वो जो चुकी तो मंजिल पर मंजिल रेल, बस, जीप द्वारा यात्रा करते करते सात लड़के, एक मास्टर जी और दो सेवक एक दिन साँझ पड़े गंगोत्री में प्रकट हो गए। इस तरीके से तैयारियाँ होने के बाद जो मंजिल पार करने के लिए, जो पिकनिक को जाने के लिए रेल में सफ़र करना पड़ा, बस में सफ़र करना पड़ा, उसके बाद जीप में सफ़र करने के बाद जो सात लड़के और एक मास्टर साहब और दो अपने साथ आए तो सेवक, उन लोग सब जने गंगोत्री को चले गए। वहाँ दूर दूर तक आदमी का पता नहीं था। ये गंगोत्री के पास दूर दूर तक कोई आदमी नज़र नहीं आ रहा था, कोई घरा नहीं दिख रहे थे, सब कुछ सन्नाटा छाया था, सब कुछ खामोशी छाई हुई थी। कहाँ दिल्ली की गहम गहमी, कहाँ ये चुप्पी। दिल्ली में कैसी गड़बड़ रहती ट्रैफिक के उसके इसके, लेकिन यहाँ पे कैसी चुप्पी है, खामोशगी है। पर ऊँची ऊँची कर्फीली चोटियाँ पर सूरज की किरणें चमक रही थी। देखिए यहाँ पे ऊँची ऊँची बर्फीले चोटियों पे, बर्फीले चोटियाँ पहाड़ों के ऊपर, जो बर्फीले पहाड़ा है उसके ऊपर किरणें रोशनियाँ कैसे चमक रही हैं। नीचे से आती गंगा की कल कल ध्वनि में बड़ा प्यार संगीत था। ये तो बर्फीले चोटियाँ ठहरे हुए थे और नीचे से जो गंगोत्री आ रही थी उसकी जो आने की आवाज़ जो है उससे बड़ा संगीत म्यूजिक जैसा आ रहा था। बच्चे सब थकन भूल कर मत मात्र मुग्ध से इधर उधर देखने लगे। ये बच्चे पूरे इतना सफ़र करने के बावजूद भी ये थकन पूरा भूल के इधर उधर देखने लगे। तभी एक स्वामी जी वहाँ आए। वो टाइम पे एक स्वामी जी वहाँ पे आ गए। वे वहीं रहते थे और वे ही उन्होंने गोमुख ले जाने वाले थे। वो स्वामी जी वहाँ पे रहते थे गंगोत्री के पास, उन्हें ही अपने को गोमुख को लेके जाने वाले थे। उन्होंने सबसे पहले उन्होंने गरम गरम दूध के साथ एक एक गोली दी। ये स्वामी जी सब लड़कों को गरम गरम दूध दिए और उनके साथ उसके साथ एक गोली भी दिए। कहा, इसे खा के दूध पी लो, बिस्तर तैयार है, सो जाओ, कल सवेरे ही हमें आगे बढ़ना है।
क्या है ये दूध पी लीजिए, गोली खा लीजिए, ये खाने के बाद आप लोग सो जाइए, बिस्तर भी रेडी है, सुबह सुबह अपन जाना है। बच्चे पूरे तो थके हुए थे, सर्दी खूब थी, दूध पी लिए गरम गरम और बिस्तर में सो गए। स्वामी जी उन्होंने कहानी सुनाते रहे, गजानंद लाल फुलझड़ी उड़ाते रहे। स्वामी जी क्या है कहानियाँ सुना रहे थे, इन्हों क्या कि बीच में मजाक करते रहे, इसलिए वे कब सो गए पता नहीं लगा। इसलिए यहाँ पे सब लोग कब सो गए, कौन सी कहानी सुने, कब फुलझड़ियाँ उठते गए, यह सब पता नहीं लगा। सवेरे जब आँख खुली तो बाहर सुनहरी धूप चमक रही थी। सुबह में आँख खुलने के बाद देखा गया तो धूप चमक रही थी। गजानंद कूद कर चबूतरे पर आ गए, बोले, देखो देखो, यहाँ मेरे कितने साथी पहले से ही मौजूद है। फौरन गजानंद लाल कूदते खेलते हुए वहाँ पे एक चबूतरे के ऊपर आके ठहर के फिर हंसी मस्करापन शुरू करें। देखो दोस्तों पूरे यहाँ पे मेरे से पहले कितने की मेरे साथियाँ यहाँ पे आके हैं। साथी विद्यार्थी चकित होके बोले, तुम्हारे साथी कहाँ हैं वे? सब स्टूडेंट्स, सब विद्यार्थियां, छात्र परेशान होके पूछे, आखिर तुम्हारे साथियां और कौन है, कहाँ पे है? गजानंद ने उत्तर दिया, क्यों ये पहाड़ जो है बड़ा होके मैं ऐसा ही तो लगूंगा, काला काला भारी भरकम भुदा कर शरीर। हाँ देखो, मैं भी बड़ा होके ऐसे लगूंगा, इतना बड़ा, इतना काला, इतना पहाड़ जैसा आदमी। लड़के खूब हंसने बो हंसने लगे और बोले, तुमने अपने भाइयों को बहुत जल्दी पहचान लिया। सब लड़के भी मजाक करें, तुमने तो अपने लड़कों को जल्दी पहचान लिया गजानंद लाल, बोल के उसको सताने लगे, हंसने लगे, हंसाने लगे, मस्करापन करने लगे। बात आगे बढ़ती कि मास्टर साहब ने पुकार कर कहा, लड़कों जल्दी तैयार हो जाओ, हमें अभी आगे बढ़ना है, नहीं तो मौसम ख़राब हो जाएगा। जब वहाँ से फिर इतने में मास्टर जी का आवाज़ सुनाई दी, लड़कों पूरे छात्रों से बोल रहे हैं, आप लोग जल्दी तैयार हो जाओ, मौसम ख़राब होएगा, अपन आगे जाना है। बस फिर क्या था, बच्चे ने तुरंत बिस्तर बांधे, राशन बांधा, स्केटिंग की पोशाक पहनी और क्या था, सब जने फौरन तैयार हो गए, अपने अपने बिस्तर बांध लिए और राशन बांध लिए और स्केटिंग के जो चीज़ें हैं वो ले लिए, चलने लगे। अपने खांधों पर थैले बांधे और उनमें भरा ज़रूरी सामान, मेवा, मिश्री, दवाई, बिस्कुट वगैरह वगैरह। और क्या है, अपने अपने खांधों के ऊपर थैले बांध लिए, उसमें क्या है, ज़रूरी चीज़ें जो जो है, सामान है, मेवा है, जो मिश्री है, दवाइयाँ हैं, बिस्कुट हैं और जो भी चीज़ उन लोग ला लिए वो सब तैयार कर लिए। गजानंद बीच बीच में हर चीज़ चखते और झूम झूम कर तारीफ़ करते हैं। ये जो गजानंद लाल है, बीचों में जाते जाते रास्ते में हर एक चीज़ भी चखते थे और हर एक चीज़ की भी तारीफ़ करते थे। कभी बाहर भागते, कभी अंदर आते। इन्हों क्या है, घूमते घूमते थोड़ी देर बाहर जाते थे, थोड़ी देर अंदर आते थे। मास्टर साहब बोले, गजानंद तुम इस तरह तो जल्दी थक जाओगे, अभी तो ऊपर चढ़ना है। मास्टर साहब पुकार के बोले, गजानंद तुम इस तरीके से खेलते कूदते जाएंगे, अंदर जाएंगे, बाहर आते रहेंगे और भाग भाग के चलते रहेंगे तो आप जल्दी थक जाएंगे, अभी तो अभी ऊपर जाने का है। गजानंद ने उत्तर दिया, सर उसी का तो अभ्यास कर रहा हूँ। फिर गजानंद लाल मुस्कुराते हुए बोल रहे हैं, मैं तो उसकी तो प्रैक्टिस कर रहा हूँ, जल्दी से स्वामी जी की कुटिया में आइए, जल्दी जल्दी स्वामी जी की कुटिया है उसमें आइए, गरम गरम हलवा हमारे स्वागत में आंखें बिछाए बैठा है। जो स्वामी जी हलवा बनाए, गरम गरम हलवा बनाए हुए है, वो हलवा अपने स्वागत के लिए बिछाए बैठा हुआ है, वेलकम कर रहा है, इसे ग्रहण कीजिए, ये खाइए, इसमें कस्तूरी पड़ी है और कस्तूरी हिरण की नभ से पैदा होती है। इसमें क्या कस्तूरी पड़ी हुई है, कस्तूरी है इसमें, ये हिरण के नभ से पैदा हुई है। हिरण कूदते हैं सो हम भी कूदेंगे। ये हिरण के नभ से पैदा होने की वजह से हिरण जैसा कूदते हुए रहती वैसा अपन भी कूदते हुए खेलते हुए अपन भी जा सकते हैं। इस प्रकार हंसते हंसते चढ़ाई आरंभ हुई। इस प्रकार से इन लोग हंसते हंसते पहाड़ चढ़ना शुरू हुआ। गोमुख जाने वाली पगडंडी बड़ी संकरी थी। जो गोमुख जाने वाला जो रास्ता था वह बहुत बड़ा चट्टानों से चढ़ के जाने का था। एक लड़के ने जिसका नाम भोला शंकर था, मास्टर जी से कहा, सर पगडंडी पर गजानंद कैसे चलेगा, कहीं तेंद आ गई तो? एक लड़का पूछ रहा, पगडंडी ये पहाड़ के पर गजानंद लाल कैसा चढ़ेगा, कहीं तो तेंदुआ आ गया तो? मास्टर जी ने मुस्कुरा के कहा, ज़रा आगे देखो, स्वामी जी के साथ साथ चल रहा है, ज़रा उसको आगे देखिए, स्वामी जी जैसा जा रहे हैं वैसा जा रहा है, तुम लोग एक पीछे हैं। अचरज से विद्यार्थियों ने देखा कि सचमुच वो स्वामी जी के साथ था। सब लड़के के, के आंख खोल के परेशान होके देखने लगे, वो सचमुच स्वामी जी के साथ जा रहा था। वहीं से चिल्ला के उसने कहा, भोला शंकर, दिल्ली में ये कुतुब मीनार है, लेकिन यहाँ इतनी इतनी कि गिन भी ना सके।
भोला शंकर से फिर उत्तर दे रहा इन्हों, भोला शंकर दिल्ली में एक ही कुतुब मीनार है, यहाँ तो बहुत सारे कुतुब मीनार है। बाप रे, सचमुच ये तो डरवानी है। भोला शंकर ने कांपते हुए ऊपर देखा और कहा, एक भी गिर पड़े तो। भोला शंकर क्या है, कांपते हुए ऊपर देखा और क्या कि परेशान हो गए, अरे एक भी गिर पड़ा तो कैसा होएगा। गजानंद जो उनके आने तक वहीं रुक गया था, बोला गिरेगी तो गिरेगी। स्वामी जी कहते हैं कि पहाड़ में ना तो सोचते हैं ना रुकते हैं, बस चलते हैं। गजानंद जब उन्होंने क्या बोल रहा है, गिरेगी तो गिरने दो, पहाड़ गिरा तो गिरने दो। स्वामी जी क्या बोलते हैं, पहाड़ में ना तो सोचते हैं, पहाड़ जो भी सोचते नहीं है ना रुकते हैं, बस चलते हैं। हम रुके भी गए तो मीनार थोड़े ही रुकेगा। अगर से अपन लोग रुक जाए, मीनार टूटने दो बोल के अपन इंतज़ार रहेंगे तो मीनार टूटने वाला नहीं। वो कब गिरने वाला है, कब टूटने वाला है नहीं मालूम। तुम्हें डर लगता है तो ज़ोर से हंसो, हंसने से डर दूर भाग जाता है। अगर से तुम्हारे ऐसा ही डर लग रहा तो ज़ोर से हंस लो, हंसे तो डर दूर दूर चले जाएगा। और वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। उसके बाद इन्होंने ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। हंसी तो छूत का रोग है। गजानंद हंसा तो सभी हंस पड़े और हंसते हंसते उस भयानक रास्ते को ऐसा ऐसा पार कर गए जैसे कि बतख पानी में तैरता है। गजानंद लाल हंसने लगा और सब लोग हंसने लगे और हंसते हंसते इतना भयानक रास्ता ऐसा पार कर दिए कि बतख तैरते हुए पानी में आगे जैसा बढ़ जाता उसी तरीके से इन लोग भी आगे बढ़ गए। स्वामी जी ने खुश हो गए गजानंद का राशन दुगना कर दिया। स्वामी जी खुश हो गए और गजानंद का खाना और दुगना कर दिया। रास्ते में उन्होंने भोजपत्र का पेड़ देखा, जड़ी बूटियां देखी, जंगली भेड़ों का गिरहा देखा, तुतरलाल नामक के जानवर की पूंछ देखी, रींछ के पंजों के निशाने देखे। और ये रास्ते में जाते जाते इन लोग क्या है, जो खाने के प्लेटा बनाते पत्तों के, वो पत्ते देखें और जड़ी बूटी दवाएं देखें और जंगल में जो भी जानवर हैं उसके भेड़ों को देखें और तुतरला नामक का एक जानवर है वो भी देख लिए और रींछ के पंजे वगैरह सब देखें। और इस प्रकार देखते देखते हंसते हंसते वे पहुंच गए गोमुख। इस तरीके से उन लोग सब चीज़ें देखते हुए करते हुए गोमुख तक पहुंच गए हंसी खुशी से।
गोमुख बर्फ के पहाड़ में बनी गई गुफा को कहते हैं। गोमुख का अर्थ है ये पहाड़ में एक गुफा बनी हुई है, उसको बोलते हैं। इसी में से गंगा नदी तेज़ी से बहती हुई बाहर आती है और पहली बार सूरज की रोशनी से गले मिलती है। यहाँ से ये गोमुख में से गंगा नदी तेज़ी से बाहर आती और सूरज की रोशनी पहले बार उससे गले मिलती है। लेकिन लोग वहाँ नहीं रुके, लेकिन वे लोग जो भी है वहाँ पे नहीं रुके। स्वामी जी उन्होंने तपोवन ले जाना चाहते थे। स्वामी जी वहाँ पे एक वन को लेके जाना चाह रहे थे, तपोवन, जहाँ पे तपस्या करते हैं वहाँ पे। रास्ता कुछ कठिन था, पर साथ में गजानंद हो तो कठिनाई पनाह मांगने लगती है। रास्ता तो वो वहाँ पे जाने का, तपोवन जाने के लिए रास्ता तो बहुत मुश्किल का था, लेकिन जो गजानंद है इन्हों हंसी खुशी से हंसाते हुए लेके जा रहे हैं, इसलिए जो कठिनाइयाँ हैं, जो परेशानियाँ हैं, उसको जो परेशानियाँ हैं वो पनाह मांगते हुए जा रही थे। और फिर तपोवन तो है जी जादू का मैदान, जो तपोवन है वो एक जादू का मैदान है। इतनी ऊंचाई पर बर्फ से ढकी गगनचुंबी चोटियों के बीच एक अति सुंदर सुहाना हरी हरी घास का मैदान, नाना प्रकार के फूलों के सुंदर सुंदर पौधे, बीच बीच में कल कल कर के गाते नाले झरने। क्या है ये तपोवन में, क्या है सुंदर सुहाना है और हरी हरी घासें हैं और घास के मैदाने हैं, नाना प्रकार के कई प्रकार के यहाँ पे फूला है और सुंदर सुंदर झाड़े हैं, बीच बीच में पानी के झरने हैं। इस तरीके से ये थे। गजानंद तो सामान फेंके उस मैदान में दौड़ लगे। मास्टर जी ने कहा, क्या करते हैं, सांस तो फूल रहा है, मारोगे क्या है, क्या कर रहे हैं? गजानंद क्या कर रहा है, ये पूरा सामान वहाँ फेंक दिया और मैदान में खेलने लगा। तो मास्टर जी इसको डरा रहे हैं कि क्या कर रहे हैं आप, सांस फूल रहे हैं, मरोगे क्या, रुक जाओ। दौड़ते दौड़ते गजानंद ने कहा, सर दौड़ने से खून भी शरीर में दौड़ता है, बैठ गए तो बर्फ की तरह जम जाएगा, हम शील बन जाएंगे जैसे है पहाड़। सर आपको नहीं मालूम, अगर से हम दौड़ कूद करते रहे तो अपने शरीर में का जो खून है वो भी भागते रहेगा। अगर से हम एक जगह बैठ जाएंगे तो खून भी बर्फ के ऐसा जम जाएगा और हम पत्थरों के ऐसा बन जाएंगे।
बस फिर क्या था, सभी लड़के दौड़ने लगे, कबड्डी खेलने लगे। ऐसा शोर मचा कि फिर क्या है, सब लड़के के कि खेलने कूदने लगे, कबड्डी खेलने लगे और शोर मचाने लगे। इस तरीके से बच्चे खेलते खेलते पहाड़ भी गूंज उठा। गजानंद ने कहा, स्वामी जी राशन तैयार कर लीजिए, पेट में चूहे कूदने लगे। और गजानंद क्या है, स्वामी जी से बोल रहे हैं, स्वामी जी जल्दी राशन खाना पका दीजिए, तैयार कर दीजिए, हमारे पेट में चूहे कूद रहे हैं। हँसते हँसते स्वामी जी ने कहा, चिंता ना करो, अभी बिल्ली आती है। इन्हें भी स्वामी जी भी हँसते हँसते बोल रहे हैं, गजानंद चिंता फिक्र मत करो, अभी अभी मैं बिल्ली को भेजती हूँ। पहले थर्मास में से चाय निकाले, मूंग की दाल का हलवा गर्म हो चुका है। चलो पहले थर्मास में चाय है और मूंग की दाल का हलवा बना दिए, वो भी तैयार हुआ। जब तक रोटी तैयार हो, चाय हलवे का नाश्ता करो। जब तक रोटी तैयार होते रहती, जब तक चाय हलवा ये खा लो, इसका नाश्ता तो पूरा कर लो। नाश्ता करने के बाद गजानंद ने फूलों के जांच शुरू कर दी। और नाश्ता होने के बाद गजानंद क्या है, फूलों की जांच करना, फूलों कौन से कौन से फूल है, कैसे फूल है, क्या है, देखने लगा। मौसम सुहाना था, मौसम बहुत अच्छा था। गजानंद ने साथियों के कान में कुछ कहा, सबने सिर हिला के हाँ में हाँ मिलाई। गजानंद क्या है, साथियों से अपने दोस्तों से कुछ कान में कुछ बोले तो दोस्तों भी उसमें शामिल हो गए। बस वे सब सुंदर सुंदर फूल तोड़ने लगे। तोड़ते ही रहते यदि स्वामी जी ने आवाज़ ना दे लेती होती, बच्चे तुम्हें कहाँ हो, भोजन तैयार है, जल्दी आओ, अंधेरा हो जाएगा। ये सब मिलके फूल वो ये तोड़ रहे थे और स्वामी जी आवाज़ दे रहे थे कि बच्चों जल्दी आ जाओ, शाम हो जा रही, खाने की तैयारी हो गई। खाना खाते खाते अचानक क्या हुआ कि भोला शंकर चीख उठा, बिच्छू। खाना खा रहे थे, अचानक भोला शंकर डर के एक चीख मारा, ये बिच्छू। सब चौंक उठे। गजानंद उड़ते उड़ते बोला, कहाँ है बिच्छू? सब जने ची-, इन्हें चीख मारते सब जने डर से उठ गए, लेकिन गजानंद लाल कहाँ है बिच्छू? भोला शंकर ने घिघियाते हुए कहा, मेरी कमीज पर। उन्हें डरते हुए भोला शंकर क्या है, डरते डरते हुए बोला, मेरे कमीज पर है। अंधेरा हो गया था। गजानंद ने तुरंत छलांग लगाई और भोला शंकर की कमीज को पकड़ लिया। बिच्छू जैसी काली वस्तु को देखा। क्या है भोला शंकर क्या है, अंधेरे में एक छलांग मारा और भोला शंकर के कमीज को पकड़ लिया। ये बिच्छू जैसी एक चीज देखा। फिर जोर जोर से हंसते हुए हंसते हुए और उस वस्तु को हिलाते हुए कहा, देखो यह है बिच्छू, ये गाता है।
देख लो यह है बिच्छू। उन्होंने हँसते हुए फिर Gajanandlaal हँसते हुए ये चीज़ बता रहा कि ये बिच्छू ये गाता भी है, देख लीजिए। अचरज से सबने देखा, वो चाबियों का गुच्छा था जो भोला शंकर के जेब से निकल के गोद में गिर पड़ा था। सब जने देखने लगे कि आखिरकार वो क्या था। तो वो था भोला शंकर के जेब में एक कुंजियों का झेला था, वो नीचे गिर पड़ा था। फिर तो मारे ठहके वे तंबू उखाड़ते उखाड़ते बचे, लेकिन साहस गजानंद ने कहा, ऑर्डर ऑर्डर। ये सब जने और हंसने लगे। इतने में Gajanandlaal फिर ऑर्डर ऑर्डर, यानी एक ऑर्डर दे रहे हैं। इस अनोखी पट परिवर्तन से सब एकदम चुप हो गए। जो ये आवाज़ सुन के सब जने खामोश हो गए। गजानंद ने आदेश के स्वर में प्रार्थना की, मेरा आग्रह है कि स्वामी जी, मास्टर जी और दोनों सेवकों चारों एक लाइन में खड़े हो जाएँ। मैं आप लोगों से प्रार्थना करता हूँ, ये मेरे आर्डर है कि हमारे स्वामी जी और मास्टर जी और दो सेवक हैं, ये चार जने भी एक लाइन में आ जाइए। उसके सामने मेरे साथी दो दो करके खड़े हो, मैं अभी आता हूँ। उसके साथ यहाँ दो भी है, दो दो जने खड़े हो जाओ, मैं अभी आता हूँ। कह के वह रुक, रुका नहीं, पास के तंबू में दौड़ गया। जब लौटा तो उसके हाथ में चार पुष्प मालाएँ थी। ये बोल के क्या है, उन्होंने साथी सामने जो डेरा है वहाँ से चले गया और वहाँ से उसके हाथ में देखे तो चार फूल के हालाएँ मालाएँ हैं। एक माला लेके वह स्वामी जी के सामने खड़ा हो गया। एक माला लेके वह स्वामी जी के सामने था। शेष तीन तीनों ग्रुप लीडरों को दे दी, बाकी के तीन मालाएँ हैं ग्रुप लीडरों को दे दिए। फिर सबने गायत्री मंत्र का पाठ किया, चारों के गले में मालाएँ डाली और कोरम में कहा, आप चारों हमारे लिए बहुत कष्ट उठा रहे हैं, हम आपका इन फूल मालाओं से सत्कार करते हैं। और ये चार जने मिलके गायत्री मंत्र पढ़ते हुए चार जने भी चारों के गलों में फूल के हार धारे और बोलने लगे कि आप लोग हमारे लिए बहुत कष्ट परेशान हो रहे हैं, बहुत कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं, कष्ट उठा रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, और इसलिए हम लोग आपको ये फूला, फूल के मालाओं से सत्कार कर रहे हैं और ये भी निवेदन करते हैं कि हम और भी ऊपर जाएँगे और आपसे ये भी विनती करते हैं कि और हम आगे भी जाएँगे। चारों इस नाटकीय स्वागत से बड़े प्रसन्न हुए। स्वामी जी बोले, गजानंद तुम्हारी हिम्मत की दाद देता हूँ, पर आगे तो जाने जान ली हुई चढ़ाई है, तुम चढ़ सकेंगे। और ये चार जने के स्वागत होने के बाद स्वामी जी खुश हुए और बोलने लगे, गजानंद तुम्हारे को तो हिम्मत की दाग देता हूँ मैं, लेकिन आगे बहुत बड़े बड़े चट्टाना है, वो आप चढ़ सकेंगे क्या? गजानंद ने जवाब दिया, स्वामी जी अब तक मेरा वज़न कम से कम दस पाउंड तक घटा हो, होगा, इसलिए खतरा भी कम है। क्या है स्वामी जी, मेरा वज़न अब तक एक दस पाउंड का कम हुआ होगा, अभी खतरा तो नहीं है ना मुझे? हँसते हँसते स्वामी जी ने कहा, अच्छा सवेरे देखेंगे। अच्छी बात है, सुबह में देखेंगे। सवेरे स्वामी जी ने चार विद्यार्थियों को आगे जाने के लिए छठा गजानंद, भोला शंकर, तुषार और माचावे, चार जना, चार विद्यार्थियों को आगे जाने के लिए बोले। उसमें गजानंद है, भोला शंकर है, तुषार है और माचवे। शेष तीन विद्यार्थियां मास्टर जी के एक सेवक पांचे नीचे डाक बंगले में लौट गए। क्या है, और तीन विद्यार्थियां क्या है, मास्टर साहब के साथ हैं और सेवका पांचों पूरे पुल के नीचे पहुंच गए और वे छन जाने आगे बढ़ गए। रास्ते में बस बर्फ की ही बर्फ थी, बर्फ से ढकी चट्टानें थी। बस इन लोग आगे बढ़े, रास्ते में पूरे बर्फां थे और बर्फ के पहाड़े थे। धीरे धीरे चढ़ना पड़ता था, स्लो पहाड़ के बर्फ रहने से धीरे धीरे जाना था। कभी काले काले डरवाने बादल अंधेरा कर देते, कभी कभी ये काले काले बादल है वो डराते थे। कभी कभी सूरज की किरणें आंख मुचली खेलती आती तो शिकारों पर शिखरों पर चांदी, सोने और मरकत मणियाँ जगमाती उठती। और कभी कभी सूरज की किरणें ये पहाड़ों के ऊपर पड़े तो सोने चांदी के वैसा चमकते हुए रहते थे। धीरे धीरे वे 6000 मीटर की ऊंचाई तक पहुंच गए। धीरे धीरे करके ये 6000 मीटर की ऊंचाई तक तो पहुंच गए। चारों ओर आसमान को छूते पर्वत ऐसे खड़े थे जैसे ऋषि लोग ऊपर की को मुंह करके भगवान की स्मृति कर रहे हों। चारों ओर आसमान क्या है, ये पहाड़ों को छूते हुए नजर आ रहा था और ऋषि और मुनि लोग ये भगवान की स्मृति ले रहे थे, याद कर रहे थे। 6000 मीटर का मतलब भी तो आसमान में 5-6 किलोमीटर ऊपर चढ़ना है। यह पाँच यह पहुंचकर वे विद्यार्थी भी चुप हो गए, लेकिन गजानंद कहाँ मानने वाले थे। बोले, स्वामी जी हमारे बड़े बड़े कवि यहाँ अवश्य आए होंगे। ये 6000 मीटर जाने के बाद, यानी 5-6 किलोमीटर ऊपर चढ़ने के बाद सब विद्यार्थी, सब छात्र खामोश हो गए। लेकिन गजानंद लाल फिर पूछने लगा, स्वामी जी यहाँ पे बड़े बड़े कवियाँ आए थे क्या? स्वामी जी ने कहा, क्यों तुम्हारे तुम्हें कैसे पता लगा?
स्वामी जी उनको पूछे, तुम्हें कैसा मालूम? गजानंद ने बड़े शांत भाव से कहा, नहीं आते तो महाकवि इकबाल कैसे लिखते? पर्वत वो सबसे ऊंचा, हम साया आसमां का, वो संतरी हमारा, वह पासपा हमारा। और रविंद्र ने कैसे गाते थे, अंबर चुमत बली हिमालय सुस तुषार किरीटिनी। ये इतने में गजानंद उत्तर दिया कि यहाँ पे महाकवि लोग नहीं आते थे तो इकबाल को कैसा मालूम होता था? पर्वत वो सबसे ऊंचा है, आसमान का साया है। और रविंद्र भी कैसा लिखते थे कि अंबर चुंबित भल हिमालय, जो आसमान हिमालय को चूम रहा है, ये कैसा मालूम होता था। गजानंद की ये बातें सबकी थकन दूर कर देती है। जब वे सब अपना राष्ट्रध्वन वहाँ गढ़ रहे थे, वह बराबर सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा और जनगण मन और वंदे मातरम गाते रहे। ये जो अपना ध्वज है, अपना झंडा जो है, वो पहाड़ियों पर लगाते वक्त सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा ये गीत और जनगण मन और वंदे मातरम गाते रहे। यहीं से वे लौट पड़े क्योंकि रात दूर नहीं थी। यहाँ से इन लोग चले गए क्योंकि रात करीब हो गई थी। उतराई थी, उत्सव भी था, लड़के दौड़ने लगे। क्या है, सब जने खुश थे, लड़के भागने लगे। गजानंद सब आगे था, Gajanandlaal क्या है सबसे आगे था। स्वामी जी ने बहुत समझाया पर अल्हड़ बच्चा का कान कहाँ होता। स्वामी जी कितना की समझाने लगे, लेकिन ये शरारती बच्चे कहाँ सुनने वाला था। सेवक तंबू ठीक करने करने आगे आग जलाने जलाने आगे चला गया था। जो सेवकों के साथ तंबू गाड़ने के लिए यानी डेरा डालने के लिए और आग जलाने के लिए आगे गया था। रास्ते में एक झील पड़ती थी, पूरी की पूरी बर्फ से ढकी थी। रास्ते में एक झील थी, वो पूरी बर्फ से बिछी हुई थी। लड़कों ने सोचा पत्थरों में चलना बड़ा कष्टकर है, क्यों ना झील के बर्फ पर होके चले। सब लड़के सोचे ये पत्थरों पे से जाना बहुत परेशानी हो रही, ये बर्फ़ के जो सिला है उसके ऊपर से तो चले जाएंगे। पर वे ये नहीं जानते थे कि बीच बीच में बर्फ़ कच्ची हो भी होती है, लेकिन ये लड़कों को नहीं मालूम था कि बीच बीच में ये बर्फ़ भी कच्ची रहती। जैसे ही वे बीच में पहुँचे, एकाएक भोला शंकर के पैरों के नीचे की बर्फ़ फट गई और वो नीचे झील में गड़प। अचानक भोला शंकर जो झील के जो बर्फ़ के सिलके पर पैर रखे थे वो कच्ची थी, वो टूट पड़ी थी और भोला शंकर झील में झड़प गए। गिरते गिरते वो चीखा, सबने उसे देखा। एक क्षण तो वे डर गए, डर के मारे कांप उठे।
गिरते गिरते उन्हें चीख मारा, सब देखते रह गए। ये थोड़ी देर के लिए उन लोग सब डर गए, लेकिन गजानंद ने तुरंत चिल्लाकर कहा, तुषार, ये चट्टान नहीं है, तुम बर्फ के उस गड्ढे की ओर गहरा करो। मछुए, तुम लंबे हो, रस्सी को भोला शंकर के पास फेंको। क्या है, चिल्ला के, यानी गजानंद फौरन पुकार के चिल्ला के जोर से आवाज दे के बोल रहा, तुषार, चट्टान नहीं है, ये चट्टान नहीं है, तुम वहां पे जाके बर्फ को उसे आगे बढ़ाते जाओ, वो गहरा करो, उसे और गहरा करते जाओ। मचावे, यानी जो लड़के का नाम है उसे बोल रहे, तुम बहुत लंबे हो, ये रस्सी क्या कि भोला शंकर के पास फेंक दो। फिर भोला शंकर को डांट कर कहा, रस्सी पकड़, जल्दी कर मूर्ख, नहीं तो जम जाएगा। फिर भोला शंकर के पास डांट के यानी डरा के बोल रहा, ये रस्सी पकड़ ले, जल्दी कर मूर्ख पागल, नहीं तो तो जम जाएगा, डरना नहीं। रस्सी मेरे कमर में बांधी है, जो तेरी कमर से तीन गुनी मोटी है, तो डरने का सवाल ही नहीं है। जो रस्सी मैं फेंका हूँ वो रस्सी मेरे कमर को बांधी हुई है, ये तीन गुनी मोटी है तेरे से भी। और ये कहते कहते उसने रस्सी को दूसरी दूसरा छोर अपने कमर में लपटे और गड्ढे में कूद गया। और क्या है, दूसरी तरफ से रस्सी बांध लिया और गड्ढे में कूद पड़ा। तब तक चीख सुनकर स्वामी जी भी वहां पहुंच गए थे। ये आवाज़ें सुन के स्वामी जी वहां पहुंच गए। उन्होंने ये सब देखा तो अश अश कर उठे। ये सब चीख के चीखा हुए देख के करके उन्हें एकदम परेशान हो गए। लेकिन समय कहाँ था। डांटते हुए भोला शंकर को आदेश दिया, रस्सी के सहारे किनारे की ओर बढ़ो, ये रस्सी के सहारे किनारे की तरफ आते जाओ, बोल के डांट के बोल। डराने डांटने से भी साहस पैदा होता है, जो डराने से भी हिम्मत पैदा होती है, विशेषकर खतरों में। जो भी परेशान आदमी है उसको डराते कहेगी उसमें हिम्मत आ जाती है। भोला शंकर ठंड के मारे अकड़ रहा था, पर डांट से उसे गर्मी दी। भोला शंकर क्या है, डर से और वो बर्फ़ से डर रहा था, अकड़ जा रहा था, लेकिन जो गजानंद उसे डांट रहा था उससे जोश में क्या कि उसको गर्मी और पैदा हो रही थी। रस्सी के सहारे सहारे वो किनारे पर आ गया, रस्सी के सहारे वो किनारे तक पहुंच गया। स्वामी जी ने तुरंत उसे उठा लिया। स्वामी जी क्या है, फौरन उसे उठा लिए। तब तक गजानंद भी बाहर आ गया था। जब Gajanandlaal भी वहाँ से बाहर आ गए। स्वामी जी भोला शंकर के, जब तक स्वामी जी भोला शंकर के गीले कपड़े उतारे, उसने अपने चमड़े वाले कोट उतारा और कहा, स्वामी जी, ये कोट इसे पहना दो। जब भोला शंकर वहाँ से आके अपने गीले हुए कपड़े पूरे उतार दिए और चमड़े का कोट या देखे, ये स्वामी जी उसको पहना दो। मैं ठहरा हाथी का बच्चा, मैं तो हाथी का बच्चा हूँ, मेरे हड्डियों तक पहुँचने की तरह ठंड को नहीं मिलेगी। ये ठंड मेरे हड्डियों तक जाने के लिए रास्ता नहीं मिलेगा। सभी गजानंद की बात पर हंस पड़े। फिर स्वामी जी ने भोला शंकर को कस्तूरी दी, गरम गरम चाय दी। सब लोग गजानंद के बातों पे हंसने पड़े और स्वामी जी भोला शंकर को कस्तूरी और गरम गरम चाय दी। फिर कहा, हमें तुरंत अपने तंबू में पहुंचना चाहिए, यहाँ ठहरना खतरनाक है। फ़ौरन हम लोग अपने जो कुटिया बनी हुई है, तंबू है, वहाँ पे पहुँचना है, यहाँ पे ठहरना बहुत ख़तरनाक है। जब संकट सामने आ जाता है तो साहस भी दूर नहीं रहता, जब परेशानी आती तो हिम्मत भी दूर नहीं होती। स्वामी जी ने भोला शंकर को बहुत दूर तक पीठ पर बांधे रखा। स्वामी जी बहुत दूर तक भोला शंकर को पीठ पर बांध के लेके गए। उसी तरह उन्होंने तपोवन पर पार किया, गोमुख पहुँचे। सफ़ेद अंधेरा काला अंधेरा बन गया था। क्या है, वहाँ तक गोमुख तक पहुँच गए। वहाँ पे सफ़ेद अंधेरा भी था, काले बादल भी छा रहे थे, ऊंची ऊंची चोटियाँ उसमें खो गई थी, लेकिन उनका सेवक तंबू लगाए उसकी राह देख रहा था। लेकिन वहाँ पे सब लोग इंतज़ार कर रहे थे, बड़े बड़े तंबुआ लगा के। आग जल रही थी, बस खाना गरम बना करना था। वहाँ पे खाना पक गया था, गरम कर रहे थे। सब प्रसन्न हो उठे, आग के चारों ओर बैठ के चाय पीने लगे। सब जने खुश हो गए और आग के चारों चारों ओर बैठ के चाय पीने लगे। भोला शंकर भी अब तक सब कुछ भूल चुका था, लेट लेटा वह सबकी बातें सुनता रहा। तभी तुषार ने कहा, डाक बंगले में मास्टर जी हमारे राह देख रहे होंगे। अब भोला शंकर भी चुप रहा और थोड़ी देर के बाद सब बातें सुनता रहा और बोला, डाक बंगले में मास्टर जी हमारे इंतज़ार देख रहे होंगे। गजानंद ने उत्तर दिया, चिंता मत करो, यहाँ से पाँच किलोमीटर ही तो है, मैं अभी उसे टेलीफोन से बात करता हूँ। आप लोग परेशान न हो, मैं मास्टर जी से अभी टेलीफोन पे बात करूँगा। और उनके देखते देखते वो गंगा के किनारे गया और ये बात बोलते बोलते उन्होंने गंगा के किनारे गया, डाक बंगले की ओर मुंह किया और ज़ोर से बोला, मास्टर जी मैं गजानंद हाथी का बच्चा गोमुख से बोल रहा हूँ। मास्टर जी मैं यहाँ से बोल रहा हूँ, मैं हाथी का बच्चा यानी गजानंद हूँ, आपको गोमुख से बोल रहा हूँ। हम आज नहीं आ रहे हैं, कल सवेरे आएंगे, सब ठीक है।
मैं अब नहीं आ रहा हूँ, कल आएँगे हम लोग सब, यहाँ पे तो सब ठीक है। एक क्षण बाद उधर से हल्की सी आवाज़ गूंजी, ठीक है, सुन लिया। फिर वहाँ से उत्तर आया, ठीक है, मैं सुन लिया हूँ। उसके बाद फिर आगे आग के चारों ओर आ बैठे। जब तक खाना तैयार हो, गजानंद उनके कहानियाँ सुनाते रहा, परोड़ी सुनाते रहा, हंसाता रहा। उसके बाद फिर सब जने मिलके खाना खाए, जब तक कहानियाँ वे सुनाते हुए हँसते हुए रहते गए। उसने यह प्रमाण कर दिया कि मोटे लोग, उन्हें यह साबित कर दिया कि मोटे लोग खुश दिल ही नहीं होते, दिलेरे भी होते हैं, दिमाग वाले भी होते हैं। मोटे लोग जो है उन लोग सिर्फ मोटे ही नहीं, खुश वाले भी होते और दिमाग वाले भी होते और दिलेरे भी होते। ये Gajanandlaal पाठ था, Gajanandlaal Pahad Chadey. ये पाठ आज के लिए यहाँ पे समाप्त।